Hello, welcome to Ken Studies. आप लोगों में से बहुत लोगों का डाउट है कि will date extend or not for CAPF. आप ऑलरेडी देख चुके हो कि सिविल सर्विसेज का डेट एक्सटेंड हो चुका है। यस, सिविल सर्विसेज का एग्जाम जो आपका था वो प्री आपका ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून को था, ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून, और आपका जो एग्जाम है वो एट्थ ऑफ अगस्त को है। तो देखो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून और एट्थ ऑफ अगस्त में टाइम है, डिफरेंस है, टाइम डिफरेंस है। अब देखो इस वजह से फिलहाल मेरे लिए, मैं मेरे ओपिनियन में मैं फिलहाल यही सजेस्ट करूँगा कि जो भी आप 2021 का प्रिपरेशन कर रहे हो, आप इस डेट को मान करके ही प्रिपरेशन करो, इस डेट को ही मानो कि एग्जाम हो रहा है। इसके कुछ कारण है। आप देखोगे ट्वेंटी सेवेंथ जून और एट्थ अगस्त, इस बीच में यूपीएससी के तीन और एग्जाम है। एक आईईएस और आईएसएस, ठीक है, वो Indian Engineering Service and Indian Statistical Services. तो ये दो एग्जाम ये कंबाइंड लिया जाता है, मीन्स एक साथ फॉर्म आता है, एक साथ एग्जाम लिया जाता है। इसमें से यस छह सब्जेक्ट का एग्जाम होता है, तो दो सब्जेक्ट दोनों में कॉमन होते हैं, बाकी जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं। तो एक एग्जाम ये आईईएस और आईएसएस, ये इसका, इसका देखो सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई को होने वाला था, सिक्सटीन्थ एक्चुअली थ्री डेज का एग्जाम होता है। फिर आपका एक जियो साइंटिस्ट मेन का एग्जाम था, जियो साइंटिस्ट मेन का एग्जाम ये आपका सेवनटीन सेवन, ठीक है ना, ये आपका होना था। फिर उसके बाद एक जो आपका है ये इंजीनियरिंग सर्विस, इंजीनियरिंग सर्विस का एग्जाम जो आपका एटीन्थ सेवन और टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन से ये होना था। देखो ये तीनों जो एग्जाम है इसमें से ये तो एग्जाम है, इसमें बहुत कम कैंडिडेट अपीयर होते हैं, इसमें जो है रिलेटिवली काफी कम कैंडिडेट होते हैं। लेकिन इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन ये इसमें, और ये प्री था, ठीक है, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन प्री, इसमें जो होते हैं बहुत सारे कैंडिडेट अपीयर होते हैं। तो अभी तक इन तीनों एग्जाम्स का भी डेट एक्सटेंड नहीं किया गया है। लास्ट टाइम देखोगे, लास्ट टाइम जो डेट एक्सटेंड किया गया था वो मास स्केल पे ही किया गया था, कि mass scale in the sense की जो भी है पूरे कैलेंडर को, जो एग्जाम बाकी थे उनके कैलेंडर को ही चेंज कर दिया गया था। अब देखो जो आपका ट्वेंटी सेवेंथ को जून को होना था उसका तो कर दिया, लेकिन ये आपके जो मिड जुलाई में तीनों एग्जाम होने वाले थे और उसमें भी ये जो है एक बल्क में कैंडिडेट, इसमें इंजीनियरिंग सर्विस में बल्क में कैंडिडेट अपीयर होते हैं और इनका डेट एक्सटेंड नहीं किया गया है। इस वजह से आपका जो मोस्ट प्रोबेबली है वो एट्थ ऑफ अगस्त को ही एग्जाम होगा। देखो अभी सिविल सर्विसेज का लिया जाए तो सिविल सर्विसेज का जो एग्जाम है उसमें सबसे अधिक स्टेक होते हैं। स्टेक होते हैं इन द सेंस कि पूरा इंडिया उस एग्जाम को देखता है, पूरा इंडिया जो है उस एग्जाम के प्रति उत्सुक होता है। रिजल्ट जैसे ही देखोगे इधर हाल के दिनों में सोशल मीडिया के कारण जो है उस एग्जाम का बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट हुआ है। जितना यस सिविल सर्विसेज में क्वालिफाई करना अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, लेकिन आप अदर एग्जाम्स देखो, जैसे असिस्टेंट कमांडेंट का ही एग्जाम देखो, असिस्टेंट कमांडेंट के एग्जाम में ही कुछ वो कैंडिडेट होते हैं जो क्वालिफाई होते हैं, ऐसे कैंडिडेट, और वो बाद में सिविल सर्विसेज में भी ठीक ठाक रैंक ले आते हैं। और सिविल सर्विसेज में देखो कुछ जॉब जो हैं वो ग्रुप बी के भी हैं, लेकिन आपके असिस्टेंट कमांडेंट का जो जॉब है वो सारा का सारा क्या है, एक ही है। तो ग्रुप ए गैस्टेड ऑफिसर है, उसमें आप देखोगे सिविल सर्विसेज वाले में बी में कुछ होते हैं, दैनिक के सर्विसेज वगैरह भी होते हैं जो, बट स्टिल क्या है उस एग्जाम का हाइप अधिक है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो उन लोगों का इनिशियली जो है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आपका पर्सनालिटी टेस्ट होना था, वो डेफर कर दिया गया। तो उसमें 2000 प्लस कैंडिडेट आपके हैं पर्सनालिटी टेस्ट के लिए। तो टाइम जो है अच्छा खासा लग जाता है, 40 प्लस डेज डिपेंडिंग ऑन, कभी-कभी 50 डेज 60 डेज लग जाते हैं। तो 40 से 60 डेज करीब उनके इंटरव्यू में पर्सनालिटी टेस्ट में टाइम लगता है। आपका जो एग्जाम है अभी इसमें भी पर्सनालिटी टेस्ट में क्या है, इसमें करीब होंगे जो 700 के आसपास कैंडिडेट होंगे इस बार जो होंगे, यानी कि जो 2020 वाले हैं उसमें करीब 700 के आसपास कैंडिडेट होंगे जो पर्सनालिटी टेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे। तो आपका पर्सनालिटी टेस्ट कंडक्ट किया जा सकता है कम टाइम में, बशर्ते कि देखो यहाँ 2000 प्लस यहाँ 700, तो सीधा वन थर्ड कैंडिडेट आपके हो गए। तो अभी आपके पास चांसेस है बहुत अच्छा, आपके 99% अभी मैं श्योर हूं कि आपका एट्थ को ही एग्जाम होगा। इस, इसका और कारण है कि देखो केस लोड जो है वो आपका सेकेंड थर्ड मई के आसपास देखोगे तो वो पीक पे था, 4 लाख प्लस केसेस आ रहे थे। उसके बाद देखो ग्रेजुअली स्लाइटली जो है अभी केसेस जो हैं कल तक का जो लेटेस्ट अपडेट हुआ था उसमें देखोगे कि, अ, 3.4 लाख के आसपास केसेस थे। तो 4 प्लस लाख से 3.4 ये ग्रेजुअली जो है वो कम होता जा रहा है। यस, अभी आप लोग में से कुछ प्रॉब्लम ये है जिसके कारण एक्सटेंड होने के जो चांसेस हैं उसका कारण मैं बता रहा हूँ। एक तो आप लोग का जो 2020 का है उनका पीईटी और एमएसटी जो है, पीईटी आपका, ठीक है, पीईटी, पीएसटी और एमएसटी जो होता है वो अभी आपका कुछ कैंडिडेट्स का नहीं हुए हैं। अब देखो जिनका भी होता है तो एमएसटी जिस दिन से होता है उस दिन से आपको 15 डेज दिया जाता है कि आप उसको चैलेंज करो। यदि आप चैलेंज करना चाहते हो कि यस हमारा जो मेडिकल हुआ है उसमें जो रिजेक्ट किया गया है वो रिजेक्शन नहीं होना चाहिए, यानी कि हम फिजिकली जो है वो फिट हैं, यानी मेडिकली जो है वो हम मेडिकली फिट हैं। तो उसमें से 15 डेज टाइम लगता है। फिर 15 डेज के बाद उन्हें जो है रीमेडिकल का टाइम दिया जाता है। एक चीज आप ध्यान रखना इसमें से, क्योंकि ये मैं हम लोग के टाइम में सेम हो चुका है ऐसा कि आपका जो रीमेडिकल है, रीमेडिकल और प्लस इंटरव्यू ये आपका साथ-साथ चल सकता है पैरेलली। 2013 वाले में जिस बैच में मैं फाइनली सेलेक्ट था उसमें सेम सिचुएशन हुआ था कि जिन लोगों ने जो रीमेडिकल के लिए जमा किया हुआ था तो उनका रीमेडिकल और जैसे किसी का आप मान के चलो कि आज सपोज कोई भी डेट ले लो, ट्वेंटियथ मान के चलो जुलाई ले लो, ट्वेंटियथ जुलाई लो, तो ट्वेंटियथ जुलाई का किसी का इंटरव्यू है तो हो सकता है एटीन्थ जुलाई को उनका रीमेडिकल के लिए बुलाया जाए, या फिर ट्वेंटियथ जुलाई को इंटरव्यू है तो ट्वेंटी सेकेंड जुलाई को उनको रीमेडिकल के लिए बुलाया जा सकता है। तो ये पैरेलली होता है, ऐसा पिछले भी पहले भी हो चुका है। और रही रिजल्ट की बात, तो ये आप लोग देख ही चुके हो कि 2019 का रिजल्ट नहीं आया था, लेकिन 2020 का एग्जाम हो गया था। तो ये भी संभावना है कि यस, हो सकता है रिजल्ट दो दिन बाद, या कोशिश ये करें, हमेशा यूपीएससी का ये कोशिश होता है कि रिजल्ट निकाल दे, पहले वाले एग्जाम का रिजल्ट जो है वो नेक्स्ट एग्जाम से पहले निकाल दे। लेकिन अपने हाल में ही देख चुका है, ये अभी आपके सामने का दृश्य है कि एग्जाम हो गया और रिजल्ट उसके बाद आया। तो इसमें भी आप मुगालते में नहीं रहो, इट्स बेटर है कि आप अपने को प्रिपेयर करते रहो। जिनका फिजिकल मेडिकल नहीं हुआ है, मैं समझ सकता हूं कि बहुत ज्यादा प्रेशर उनके पास होता है। हम इस पेंडेमिक ईरा में जी रहे हैं कि जब कब किसका तबीयत खराब हो जाएगा, कब कौन बीमार पड़ जाएगा, ये कोई नहीं जानता है। लेकिन अपना जो भी है प्रिकॉशन रखें, प्रोटेक्शन रखें, जो भी है, जैसे ही थोड़ा सा भी प्रॉब्लम होता है आप डॉक्टर को कंसल्ट करें, जो भी जिनके भी रिश्ते परिवार या आसपास में जो भी डॉक्टर हैं ठीक-ठाक, उनसे संपर्क करें, जो वो प्रिस्क्राइब करते हैं उसको ये प्रिस्क्रिप्शन को फॉलो करें, काढ़ा वाढ़ा जो भी है वो पीते रहें। यस, मैं इस चीज़ को देख चुका हूँ कि मैं लास्ट टू वीक्स प्लस इस चीज़ से सफ़र किया, बट स्टिल सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि वो ठीक हो गया उसके बाद आप पोस्ट ट्रॉमा में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है, ठीक है। तो अपने को जो भी है फिट बना करके रखें, मेंटली पॉजिटिव रखें, और इट्स बेटर कि हम अननेसेसरी जो खबरों को देखने, अभी जो क्या है निगेटिव ही बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो उस चीज़ को बहुत ज़्यादा एनालिसिस मत करें। इट्स बेटर है कि आप अपना कुछ न कुछ करते रहें और टारगेट आप अपना एट्थ ऑफ अगस्त का ही रखें, ठीक है।
जिन लोगों का स्टेक लगा हुआ है पहले का, बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका 2019 का भी स्टेक लगा हुआ है, तो यानी कि थ्री थ्री एग्जाम का एक साथ आप प्रेशर झेल रहे हो। But this is all about life, आप चलते रहता है। जब आप फायरिंग में जाते हो, जब आप इंसर्जेंसी में जाते हो, जब आप किसी टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करने जाते हो, उसमें आपका स्टेक ज्यादा होता है बनिस्पत कि ये जो आप प्रेशर झेल रहे हो, तो इस प्रेशर से ज्यादा प्रेशर आपके पास वहां होता है। तो इन सारे चीजों को ध्यान में रखते हुए आप एट्थ अगस्त का टारगेट रखो अभी के पॉइंट ऑफ व्यू से। जिस दिन आ जाएगा ऑफिशियली, यस, उस दिन आप अपना वो मान करके चलना कि बढ़ गया, लेकिन मैं ये समझ रहा हूं कि 99% चांसेस हैं कि अपने ये डेट पे हर एग्जाम में जब डेट बढ़ाया जाता है तो बहुत सारे चीजों को मैनेज करना पड़ता है, रीमैनेज करना पड़ता है, ठीक है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये आप ध्यान रखो। और आ, पता नहीं ये किनका कोट है, ये मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं बचपन से ही इस चीज़ को आ, देखता आ रहा हूँ कि it's better to be prepared and have no opportunity than having opportunity and not prepared. आप हमेशा प्रिपेयर रहो। यदि आप एट्थ अगस्त के लिए कंप्लीट प्रिपेयर्ड हो, हो सकता है वर्स्ट केस में, वर्स्ट केस में बता रहा हूँ, डेट एक्सटेंड हो जाए, तब इट्स बेटर है कि आप प्रिपेयर हो और अपॉर्चुनिटी नहीं मिला आपको, than having opportunity and not prepared. Exam ले ले एट्थ ऑफ अगस्त को और आप प्रिपेयर नहीं हो तो उसका कोई मतलब नहीं। प्रिपेयर्ड हो और एग्जाम ना हो तब आपके लिए बहुत बड़ी दुख नहीं है कि आप उस प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखोगे। तो इस वजह से कि आप प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखो, अपॉर्चुनिटी जब भी आपके पास आएगा, जब भी आएगा उसको आपको ग्रैब करना है। लेकिन जब तक आप अपना नेम फाइनल में नहीं देख लेते हो तो अपना पुश हमेशा करते रहो, हमेशा जो है प्रिपेयर प्रिपरेशन मोड में ही रहो कि यस जिस भी टाइम मौका मिलेगा हम कूद पड़ेंगे। अपना आर्सेनल वगैरह तैयार रखो और एट्थ को ही आप ये मान करके चलना है कि हमारा एट्थ को ही होगा। कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो या इस व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हो या इस टेलीग्राम नंबर पे। और जिन्हें भी टेस्ट देना है तो या तो आप Ken Studies पे जा सकते हो या फिर हमें इन दोनों नंबर पे संपर्क कर सकते हो। Okay, thank you.